नमस्कार, स्वागत है सभी का True Media ज्योतिष विज्ञान में। आज हम बात कर रहे हैं एक चमत्कारी पत्थर की, एक चमत्कारी रत्न की। यह रत्न इतना चमत्कारी है कि इसके चमत्कारों के कारण यह पूरी दुनिया में पहचाना जाता है और कीमत भी बहुत सस्ती, यह आसानी से बहुत कम कीमत में मिल जाता है। इस पत्थर को कहा जाता है हकीक। हकीक जो यह पत्थर है, यह नग है, यह बहुत ज़्यादा चमत्कारी माना जाता है। हकीक मूलतः पत्थर जो है, यह मूलतः यह नग जो है, यह ग्रीस में सर्वप्रथम मनुष्य के पहचान में आया और प्राचीन काल के अंदर ग्रीस के के अंदर या प्राचीन काल में इस हकीक को योद्धाओं का नग कहा जाता था, योद्धाओं का रतन कहा जाता था। हकीक को वीरता का प्रतीक माना जाता था और आज भी हकीक को सब कुछ असंभव से असंभव कार्य करने वाला माना जाता है। हकीक रत्न जो है, यह चिकित्सा के कार्य आपके त्वचा के रोगों को, आँखों के रोगों को धारण करने पर फल देने वाला माना जाता है। यह त्वचा के रोगों को शांत करने में भी इसका योगदान माना जाता है। नेत्र के रोगों को शांत करने में भी इसका रोग इसका रोकथाम करने वाला माना जाता है। तो हकीक कई रंगों में पाया जाता है, हकीक एक रंग में नहीं पाया जाता। हकीक जो है लाल रंग में, पीले रंग में, नीले रंग में, हरे रंग में, गुलाबी रंग में, सफ़ेद रंग में, हर प्रकार में पाया जाता है। यह इसकी कई क्वालिटियाँ भी हैं। यह सुलेमानी हकीक के रूप में भी पाया जा कहा जाता है। इसकी हकीक की कई क्वालिटियाँ मानी जाती हैं और हकीक कोई सा भी हो, लेकिन यह आपको नज़र लग गई है, आपके पास टोटके हो गए हैं, आपका व्यापार नहीं चल रहा है, आपका स्वास्थ्य सही नहीं रह रहा है, आपके रोजगार नहीं लग रहे हैं, आपके व्यापार में तरक्की नहीं हो रही है, आपको आपदाओं ने घेर रखा है, आपको डर लगता है, ऐसे मनुष्य हकीक को अपने सभी कार्यों को करने के लिए इस्तेमाल करता है। हकीक से सभी के सभी कार्यों में शुभ परिणाम प्राप्त किए जा सकते हैं। यह हकीक जो है सभी धर्मों के में प्रचलित है और सभी धर्मों के लोग इसमें श्रद्धा और विश्वास इसके चमत्कारों के कारण रखते हैं। हकीक कई रंगों के साथ साथ यह जितने भी महंगे रत्न हैं, माणिक्य है, पुखराज है, हीरा है, ऐसे महंगे महंगे सभी रत्नों का उपरत्न के रूप में कार्य करता है। आप किसी भी रत्न को अगर नहीं खरीद कर धारण कर पा रहे हैं तो उस रत्न के उपरत्न के रूप में आप हकीक को धारण कर सकते हैं। हकीक के लिए धारण करने के लिए कोई भी कैसी भी माप तौल नहीं करने की आवश्यकता पड़ती है। कितने कैरेट का, कितने रत्ती का हकीक धारण करना चाहिए, ऐसी किसी भी माप तौल की आवश्यकता हकीक को धारण करने के लिए नहीं पड़ती। हकीक कोई भी व्यक्ति धारण कर सकता है। हकीक सभी के धारण के योग्य होता है। इसको धारण करने के लिए राशि का, ग्रह नक्षत्रों का जांचने की भी आवश्यकता नहीं पड़ती। हकीक आपको डर को दूर करता है। हकीक ऐसा भी माना जाता है और ऐसा चमत्कार मैंने देखा भी है कि जिस व्यक्ति ने, जिस जातक ने हकीक को धारण किया हुआ है, यदि उस पर कोई संकट आता है, दैविक संकट आता है या कोई आपदा आने वाली होती है या वह किसी संकटग्रस्त होता है, तो उस जातक ने यदि हकीक को धारण किया हुआ है तो यह स्वतः ही चटक जाता है और स्वयं चटक कर यह आपको संकेत दे देता है किसी आने वाली आपदा का। यह आपको संकेत दे देता है किसी आने वाले संकट का और यह आपको सावधान कर देता है। हकीक धारण करने का मतलब है कि आपको नकारात्मक ऊर्जाओं से सुरक्षा है हकीक को धारण करने पर, इसीलिए इसे योद्धाओं का पत्थर कहा गया, क्योंकि हकीक धारण करने के बाद आपने आत्मबल में विश्वास पैदा हो जाता है। हकीक धारण करने के बाद आपको निडरता महसूस होने लगती है, इसीलिए इसे योद्धाओं का नग कहा जाता है, इसीलिए इसे योद्धाओं का रत्न कहा जाता है। हकीक को धारण करने के बाद आपको।
दैविक जो शक्ति है उससे आपका संपर्क बढ़ने लगता है, क्योंकि हकीक धारण पहनने वाला व्यक्ति हकीक जो है आपको अध्यात्म की ओर ले जाता है। हकीक धारण करने से आपका जो मूलाधार चक्र है, पृथ्वी चक्र जिसे कहा जाता है, पृथ्वी चक्र है, इसको भी जागृत करने में हकीक धारण करने से सहायता मिलती है। हकीक के बहुत ही ज़्यादा चमत्कार हैं। अब यहाँ हम थोड़ी सी बात इसे धारण करने की होगी। यदि आप हकीक धारण करना चाहते हैं तो आप हकीक को धारण कर सकते हैं, किसी भी रंग का धारण कर सकते हैं, क्योंकि हकीक के जितने फायदे हैं तो नुकसान की बात करें तो हकीक से आपको कोई नुकसान नहीं होता। हकीक आपको कोई नुकसानदेह नहीं होता। जैसे और रत्नों के बारे से आपको नुकसान पहुंच सकता है, लेकिन हकीक में आप धारण करने से आपको नुकसान नहीं होता और फ़ायदे फ़ायदे तो अनगिनत हैं। हकीक को धारण करने से आपका मूलाधार चक्र भी जागृत होने में सहायता मिलती है। यह आपके आकाश तत्व की भी सुरक्षा करता है, क्योंकि हकीक को धारण करने से आपके मस्तिष्क में कुविचार, बुरे विचारों का आना जो आते हैं, इन पर भी कंट्रोल होता है। हकीक त्वचा रोगों में धारण करने से हकीक को तो यह आपके त्वचा रोगों को शांत करता है। पेट के रोगों के लिए भी हकीक को धारण करने से लाभ होता है। हकीक को धारण करने के लिए आपको किसी भी माप तोल की आवश्यकता नहीं है, किसी ग्रह नक्षत्र को जांचने की आवश्यकता नहीं है। हकीक का धारण करने से आपको धारण करना शनिवार को चांदी के धातु में अंगूठी के रूप में या गले में धारण करने किया जाना चाहिए। लेकिन हकीक को आप शनिवार के दिन धारण करें और चांदी में करें और धूप दीप इसकी पूजा कर कर आप इसे धारण कर सकते हैं। इसको धारण करने के लिए भी किसी विशेष क्रिया की आवश्यकता नहीं होती। तो हकीक रत्नों के अंदर गागर में सागर कहा जाए तो कोई अनुयुक्ति। अगर हकीक को रत्नों की दुनिया में गागर में सागर कहा जाए तो गलत नहीं है। हकीक रतन के संसार में गागर में सागर का कार्य करता है। आप भी यदि किसी विशेष समस्या से ग्रसित चल रहे हैं, आप भी अपनी समस्याओं का समाधान हक करना चाहते हैं तो आप हकीक अवश्य धारण करें। हकीक के अनगिनत लाभ, अनगिनत फायदे आपको मिल जाते हैं। इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। अगले एपिसोड में हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप हमारा True Media ज्योतिष विज्ञान को लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलें। ओम नमः शिवाय। भगवान भोलेनाथ सबका कल्याण करें।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।